आज यहाँ पर एक आधा स्टिच एक पेप्लम टॉप के ऊपर पेंटिंग करने वाली हूँ, बट अब रेडी ड्रेस के ऊपर कर सकते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो ये जो मिरर है ना, ये मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएगी। ये काफ़ी पुरानी है, आपको कोई शेप पे मिल जाएगी। तो इसके लिए हमें चाहिए इसको चिपकाने के लिए फेविक्रिल की ग्लू है, बहुत अच्छे से चिप चिपक जाती है। और ये है 3D outliners, बहुत सारे शेड में मिल जाएगी आपको मार्केट में, या फिर आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ड्रेस के ऊपर मार्क करना है। आपको ड्रेस के जहाँ पर करना है ना, तो उसके ऊपर आप अच्छे से मार्क कर लीजिए, एकदम लाइट करके मार्क करें। मेरी ये ड्रेस की ये जो मटेरियल है ना, ये क्रेप की है, तो इसके ऊपर थोड़ी सी मुश्किल हो रही है क्योंकि ये बहुत स्लीपरी टाइप की है। कॉटन के ऊपर तो बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। तो इसके नीचे आ, मैंने कार्डबोर्ड भी यूज़ किया है, आई I mean mean रख रख दिया है। तो ये फेविक्रिल की जो ग्लू है ना, सबसे पहले आपको थोड़ी सी ये जो डायमंड शेप है ना, इसके अंदर थोड़ी थोड़ी करके देना है और ग्लू और मिरर को लगा के बस इसको थोड़ी सी कुछ सेकंड के लिए आप होल्ड करके रखिए, ये अच्छे से चिपक जाएगी। बट ये आधे घंटे बाद बहुत अच्छे से ड्राई हो जाएगी और ये नेक्स्ट डे पे तो आप उंगली से भी जितना ट्राई करो आप उठा भी नहीं सकते, इतना अच्छे से ड्राई हो जाती है। तो देखिए सबसे पहले हमें एक एक छोड़ के इस तरीके से हमें सारे मिरर को चिपकाना है। अब इससे थोड़ी सी छोटी बड़ी जैसे आपको पसंद है आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं मिरर को। और घबराने की कोई बात नहीं, आप इसको वॉश भी कर सकते हैं। वॉश के बाद भी ये मिरर इस तरीके से चिपक रहेगा, बट आपको मशीन के वॉश नहीं करना है मशीन पे। तो ये साइड पे मैंने छोड़ दिया है क्योंकि ये स्टिच में जाएगा इसलिए। तो मेरी ये जो मिरर है ये अच्छे से ड्राई हो गई है। तो इसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, ये 3D Outliner की जो शेड आपको पसंद है, मुझे लगा इसके ऊपर ये शेड अच्छा ज़्यादा लगेगा। तो ये देखिए मैं लेफ़्ट हैंड से भी कर सकती हूँ, हालांकि मैं लेफ़्ट ही नहीं हूँ, बट ये इतना इजी है, मैं इसीलिए दिखा रही हूँ कि कोई भी कर सकते हैं, आप भी तो ज़रूर कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। और इतना इतना आसान है, आप कोई भी प्लेन जो ड्रेस है ना, जो पुरानी भी क्यों ना हो, जितना पुरानी बट सिंपल, उसके ऊपर भी आप ट्राई कर सकते हैं, आपको अच्छा लगेगा। तो ये देखिए अब इसके साइड पे इस तरीके से आपको वाइट कलर जैसे कि स्टिच करते हैं ना, आ, तो इस तरीके से कर, करना है, जैसे लगेगा कि आपने स्टिच किया है। बट हमें तो पता है हमने क्या किया है, इतना इजी सा एक <laughs> और सबको लगेगा कितना मेहनत किया है, बट बहुत सुंदर होगा। तो इस तरीके से आपको साइड पे थोड़ी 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 करके इस तरीके से करना है। अब ये जो लाइंस है ना, अब यहाँ पर करना है। मैं यहाँ पर येलो कलर यूज़ कर रही हूँ, बट क्या है ना, ये कलर अंदर से थोड़ी सी ड्राई हो चुकी है क्योंकि ये आ, मैंने ये ऑनलाइन परचेस की थी। मैंने डेट तो ऑनलाइन में आप कैसे डेट नहीं देख सकते, बॉटल के साइड पे जो लिखा होता है, तो ये थोड़ी पुरानी है तो इसलिए ड्राई हो चुकी है। इसीलिए ना ये कलर हमेशा मार्केट से लेना ही अच्छा है, ऑफलाइन ही लेना अच्छा है, क्योंकि आप अच्छे से डेट देख सकते हैं। ये काफ़ी पुरानी है तो आपको नहीं लेना है, नहीं तो ये सब मुश्किल आ जाती है। रिसेंट डेट की कलर हमेशा अच्छी होती है, एकदम उसकी जो आप यूज़ करके भी बहुत मज़ा आती है कि <laughs> नहीं तो आपको फिर से मीडियम मिक्स करो, फिर से उसको करो, इसीलिए। और ये बॉटल क्या होती है, बहुत प्रेस करने में उंगली में थोड़ी सी दर्द होती है, तो अगर आपके पास बॉटल नहीं है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, आप इसको भी कर सकते हैं। ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश और Acrylic Colour ले लीजिए कोई भी ब्रांड की, आप कर सकते हैं। बट क्या है, टाइम लगेगी थोड़ी ज़्यादा और इसमें क्या है फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है और बहुत जल्दी हो जाती है, इसलिए कलर अपने मनपसंद के कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो गैप गैप है ना, तो सारे हमें इस तरीके से कंप्लीट करना है। तो ये देखिए मैंने हाथ पे भी ये करने के टाइम मुझे थोड़ा सा इतना ध्यान से करती हूँ, बट फिर भी इधर उधर हो जाती है, तो ये आपको ना हो इसलिए मैंने दिखाई है। तो ये हाथ पे, हाथ से क्या होती है, हाथ पे लग जाए चलो ठीक है, बट हाथ से फिर ड्रेस के इधर उधर लग जाती है, फिर ड्रेस पूरी ख़राब हो जाती है। और इसको कुछ सेकंड के बाद आप वॉश भी करोगे ना तो ये कलर उठते भी नहीं है, ये मार्क ऐसे ही छोड़ जाते हैं, तो बहुत ध्यान से करना है। और हमेशा क्या होती है, आ, हाँ मैं कुछ बोलना चाह रही थी, हाँ तो ये तो ये कंप्लीट हो चुकी है इतनी तक। तो इसके अंदर मुझे थोड़ा सा खाली खाली सा लग रहा है, मुझे लग रहा है और कलर ऐड करूँ, नहीं तो मैं ये नहीं सोची थी। मैं अब ये ग्रीन कलर ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। बांग्ली होले बांग्ला कमेंट करो। इस तरीके से बहुत सारे वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, मैं दिखाऊंगी लास्ट पे। आ, मैं ये ड्रेस पहन के भी कैसे लग रही हूँ आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना, और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं वो भी ज़रूर बताइए। बहुत दिन के बाद मैं वीडियो दे रही हूँ, <laughs> आई मीन वन महीने, एक महीने के बाद। Thank you so much for watching this video. Have a very good day. Take care. Bye bye.